हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? तो स्टूडेंट्स आज हम लोग Inverse Trigonometric Function का Differentiation पढ़ेंगे, पढ़ने वाले हैं students. Inverse Trigonometric Function, differentiation of inverse trigonometric function ITF, जो कि पिछले यानी प्रीवियस वीडियो में आप लोग को हम इम्प्लिसिट फंक्शन, इम्प्लिसिट फंक्शन की डेरिवेटिव हम लोग कवर किए थे। कौन सा फंक्शन स्टूडेंट? इम्प्लिसिट फंक्शन, जो कि NCERT, मैं अभी NCERT कवर कर रहा हूं स्टूडेंट। NCERT exercise 5.3 में हम लोग क्वेश्चन नंबर 1 टू 8 तक सॉल्व किए थे स्टूडेंट। क्वेश्चन नंबर 1 टू 8, एक क्वेश्चन आप लोग को बोले थे 8 सॉल्व कर लीजिएगा, तो आप लोग आई थिंक सॉल्व कर लिए होंगे स्टूडेंट। तो अब हम लोग इसका नेक्स्ट जो क्वेश्चन था रह गया था क्वेश्चन नंबर 9 10, आज हम लोग उसकी सॉल्यूशन समझेंगे स्टूडेंट विथ एक्सप्लेनेशन, एक्सप्लेनेशन के साथ। तो स्टूडेंट Inverse Trigonometric Functions की Differentiation स्टार्ट करने से पहले स्टूडेंट ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी, कुछ इंपॉर्टेंट ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी आपको याद होनी हो, होना है, ठीक है स्टूडेंट, याद रखनी है आप लोग को, क्योंकि उसका यूज आप लोग को यहाँ पर होएगा। तो सम इंपॉर्टेंट ट्रिग्नोमेट्री आइडेंटिटी, ये आप लोग इस आइडेंटिटी के बारे में बहुत अच्छी तरह से पता है स्टूडेंट, क्लास 11th में ट्रिग्नोमेट्री चैप्टर हम लोग कवर करते हैं। तो ये आइडेंटिटी आपको हमेशा, मतलब चाहे आप हायर एजुकेशन में भी इस आइडेंटिटी की यूज होती रहती है स्टूडेंट मैथमेटिक्स की दुनिया में, तो इसलिए इसे आपको याद होनी चाहिए स्टूडेंट। तो यहाँ पर मैं कुछ आइडेंटिटी यहाँ लिखा हुआ है फॉर रिकॉल, ठीक है स्टूडेंट, यानी कि आपको फिर से याद दिलाने के लिए मैंने इसलिए यहाँ पर लिखा है ताकि आपको, अ, पता होना चाहिए कि इस फंक्शन की जो हम Differentiation करेंगे स्टूडेंट, ये सारी आइडेंटिटी यहाँ पर यूज होगा, ठीक है स्टूडेंट। तो इसलिए आप लोग को ये आइडेंटिटी थोड़ा सा रिकॉल कर लेंगे। तो ये चैप्टर स्टार्ट करने से पहले आप लोग जो है वीडियो को पॉज करके ये आइडेंटिटी नोट डाउन कर लेंगे, ओके स्टूडेंट, ताकि आप लोग को फिर से रिकॉल हो जाए। तो sine two x equal to two sine x into cos x, you know, cos two x equal to two cos square x minus one होता है, या इसको आप ऐसे लिख सकते हैं माइनस वन को अगर आप ये साइड लिख दोगे तो two cos square x equal to क्या हो जाएगा, वन अगर ये साइड जाएगा तो क्या हो जाएगा, one plus cos two x, very important, one plus cos two x equal to two cos square और one minus cos two x equal to two sine square x, ठीक है स्टूडेंट। तो कॉस टू एक्स का ये भी आइडेंटिटी होता है, ये भी आइडेंटिटी होता है। इस आइडेंटिटी से हम two cos square x equal to one plus cos two x और इस आइडेंटिटी से हम लोग two sine square x equal to one minus cos two x होता है।
उसके अलावा साइन टू एक्स और कॉस टू एक्स को हम टेन के टर्म में भी, टेन के टर्म में भी आइडेंटिटी लिख सकते हैं student. Sine two x equal to two tan x upon one plus tan square x और कॉस टू एक्स को टेन के रूप में identity one minus tan square x upon one plus tan square x होता है स्टूडेंट, और टेन टू एक्स की identity two tan x one minus tan square x होती है। ओके स्टूडेंट, उसके बाद sine three x, three sine x minus four sine cube x, ये भी यहाँ पर आपको बहुत यूज होगा student. Cos three x, four four cos cube x minus three cos x और tan three x, three tan x minus tan cube x, one minus three tan square x. ये एक्स को आप थीटा के रूप में भी बोल सकते हो, sine three theta, tan three theta, tan three theta, जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ आप थीटा भी बोल सकते हो, एक्स के रूप में भी आप लिख सकते हो, थीटा के रूप में भी आप लिख सकते हो। ओके स्टूडेंट, तो ये आइडेंटिटी आपको यहाँ पर यूज होगा स्टूडेंट, तो इसलिए आप लोग जो है वीडियो को पॉज करके इसको नोट डाउन कर लीजिए स्टूडेंट, और उसके बाद हम लोग Inverse Trigonometric Function की आज differentiation की कंसेप्ट सीखने वाले हैं। ओके स्टूडेंट, तो पूरा वीडियो को ध्यान से आप लोग को देखना है, अच्छे से देखना है, और कोई डाउट हो स्टूडेंट तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करने नहीं भूलना है, ज़रूर बताइएगा हमको स्टूडेंट। ओके स्टूडेंट, तो इसको आप पहले नोट डाउन कीजिए, उसके बाद हम आईटीएफ के differentiation आज हम लोग समझने वाले हैं। तो स्टूडेंट्स अब जो है ट्रिग्नोमेट्री आइडेंटिटी नोट डाउन करने के बाद स्टूडेंट एक और चीज़ आप लोग को, आ, अच्छे से पता होना चाहिए स्टूडेंट। मैंने ये टॉपिक स्टार्ट करने से पहले एक टर्म और आपको अच्छे से समझना है स्टूडेंट, सब्स्टिट्यूशन, ठीक है, ट्रिग्नोमेट्रिक सब्स्टिट्यूशन, जो कि काफ़ी आपको इस टाइप के फंक्शन की डेरिवेटिव करने में आपको हेल्प होगा। ओके स्टूडेंट, तो ट्रिग्नोमेट्रिक सब्स्टिट्यूशन जो होती है स्टूडेंट वो एक्सप्रेशन को देख के होता है। अगर एक्सप्रेशन मेरा a square plus x square हो स्टूडेंट्स याद रखिएगा, एक्सप्रेशन मेरा अगर a square plus x square हो, अगर एक्सप्रेशन मेरा a square plus x square हो तो यहाँ एक्स के रूप में ए टेन थीटा या ए कॉट थीटा पुट करते हैं। Okay student, a tan theta और a cot theta, a tan theta या एक्स के रूप में सब्स्टिट्यूट कर सकते हो या ए कॉट थीटा आप सब्स्टिट्यूट कर सकते हो। ओके स्टूडेंट, उसके बाद अगर expression x square minus a square हो तो यहाँ एक्स के रूप में ए सेक थीटा या ए कॉसेक थीटा पुट कर सकते हो। ध्यान दीजिए, ए सेक थीटा और ए कॉसेक थीटा, यानी ये टर्म पुट कर सकते हो या ये टर्म पुट कर सकते हो। कहां पर स्टूडेंट, एक्स के रूप में। अगर expression a square minus x square हो तो यहाँ एक्स के रूप में ए साइन थीटा या ए कॉस थीटा आप पुट कर सकते हो।
ए माइनस एक्स का एक्सप्रेशन हो या ए प्लस एक्स का एक्सप्रेशन हो, स्टूडेंट ए माइनस एक्स या ए प्लस एक्स का एक्सप्रेशन होगा तो यहाँ एक्स के रूप में ए कॉस टू थीटा हम लोग सब्स्टिट्यूट करते हैं। और ए स्क्वायर माइनस एक्स का एक्सप्रेशन हो या ए स्क्वायर प्लस एक्स का एक्सप्रेशन हो, यहाँ पर एक्स के रूप में a square cos two theta put करते हैं। ओके स्टूडेंट, तो इसे हम ट्रिग्नोमेट्रिक सब्स्टिट्यूशन कहते हैं। ये सब्स्टिट्यूशन जो होती है वो एक्सप्रेशन को देख के किया जाता है। ये एक्सप्रेशन आपको यहाँ इस तरह का एक्सप्रेशन आपको देखना है और आपको ये पता होना चाहिए कि इस तरह के एक्सप्रेशन में ये पुट होगा या ये पुट होगा। इस तरह एक्सप्रेशन के लिए ए सेक थीटा या ए कॉसेक थीटा पुट होगा, इस तरह एक्सप्रेशन के लिए ए साइन थीटा या ए कॉस थीटा पुट होगा, इस तरह एक्सप्रेशन में ए कॉस टू थीटा पुट होगा और इस तरह के एक्सप्रेशन के रूप में एक्स के जगह a square cos two theta put होगा। ओके स्टूडेंट, तो इसको भी आप लोग वीडियो को पॉज करके नोट कर लेंगे। और एक चीज़ स्टूडेंट, नोट करने से पहले एक चीज़ और ध्यान दीजिएगा स्टूडेंट कि अगर एक्सप्रेशन में यहाँ पर ए के रूप में, अगर यहाँ पर एक्सप्रेशन, ध्यान दीजिएगा स्टूडेंट, मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, ध्यान दीजिएगा, अगर एक्सप्रेशन में ए के रूप में वन हो यानी वन प्लस एक्स स्क्वायर हो, ओके स्टूडेंट, अगर एक्सप्रेशन ए के रूप में वन होगा यहाँ पर वन प्लस एक्स स्क्वायर, तो ध्यान दीजिएगा स्टूडेंट एक्स के रूप में जो पुट होगा स्टूडेंट, पुट जो होगा एक्स के रूप में टेन थीटा या आप कह सकते हो स्टूडेंट कॉट थीटा, यानी कि ए के रूप में वन है तो यहाँ भी हम ए का वैल्यू वन रखेंगे तो x equal to tan theta या क्या पुट करेंगे student cot theta. Okay student, अगर ए के रूप में एक्सप्रेशन याद रखिएगा, ए के रूप में एक्सप्रेशन अगर वन होगा, वन प्लस एक्स स्क्वायर, तो एक्स के रूप में टेन थीटा पुट होगा या कॉट थीटा पुट होगा। एक्स स्क्वायर माइनस वन, अगर यहाँ ए के रूप में वन होगा तो x equal to sec theta put होगा या कॉसेक थीटा पुट होगा। अगर expression one minus x square होगा तो एक्स के जगह साइन थीटा पुट होगा या कॉस थीटा पुट होगा। वन माइनस एक्स तो याद रखिएगा एक्स की जगह कॉस टू थीटा पुट होगा, और वन माइनस एक्स स्क्वायर तो याद रखिएगा एक्स के जगह सिर्फ कॉस टू थीटा पुट होगा। ओके स्टूडेंट, तो अब आप लोग इसको वीडियो को पॉज करके नोट कर लीजिए। अब हम लोग सीधे प्रॉब्लम पर आते हैं स्टूडेंट। ओके स्टूडेंट, तो नोट कीजिए इसको। तो स्टूडेंट, ये चैप्टर स्टार्ट करने से पहले, सॉरी मैं टॉपिक स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोग को दो चीज़ आपको बताया। पहला ट्रिग्नोमेट्रिक सब्स्टिट्यूशन, ठीक है, ट्रिग्नोमेट्रिक जब सब्स्टिट्यूशन हम करते हैं तो एक्सप्रेशन को देख के किया जाता है। एक्सप्रेशन आपको पता होना चाहिए कि इस एक्सप्रेशन में ये ट्रिग्नोमेट्रिक सब्स्टिट्यूशन होगा, ये एक्सप्रेशन में ये ट्रिग्नोमेट्रिक सब्स्टिट्यूशन होगा, तो ये पता होना चाहिए। तो मैं उसका कुछ एक्सप्रेशन ने लिखा और बताया कि क्या-क्या ट्रिग्नोमेट्रिक सब्स्टिट्यूशन हो सकता है। ओके स्टूडेंट, उसके बाद ये जो टॉपिक है Inverse Trigonometric Function, इसके Differentiation पढ़ने से पहले आपको ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी तो याद होनी चाहिए, तो मैं उसको भी रिकॉल करा। उसके बाद डेरिवेटिव, Inverse Trigonometric Function की डेरिवेटिव भी आपको याद होनी चाहिए। ऐसे मैं फर्स्ट lecture में, इन, फर्स्ट lecture में आप लोग को हम जितना भी फंक्शन होता है इसकी सारी डेरिवेटिव आपको हम बता चुके हैं, जिसको आप स्टैंडर्ड फॉर्म कहते हो, Differentiation की स्टैंडर्ड फॉर्म कहते हो। तो वो सारे स्टैंडर्ड फॉर्म आपको हम बता चुके हैं। स्टैंडर्ड फॉर्म आपको याद होनी ही चाहिए, अगर नहीं याद होगा तो आप Differentiation नहीं बना सकते हो। तो आइए स्टूडेंट, स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा फार्मूला को भी रिकॉल कर लेते हैं Inverse Trigonometric Function का Differentiation. तो सबसे पहला inverse trigonometric function d by d x sine inverse x. Okay student, sine inverse x, तो साइन इनवर्स, ठीक है स्टूडेंट, साइन इनवर्स, तो साइन इनवर्स एक्स की जो डेरिवेटिव होती है स्टूडेंट्स वो क्या होती है आपको पता है student, one upon root under one minus x square. Okay students, पता है आप लोग को। दूसरा d by d x, d by d x cos inverse x, cos inverse x की डेरिवेटिव क्या होती है student, minus one root under one minus x square. Okay student, तीसरा d by d x tan inverse x की जो डेरिवेटिव होती है स्टूडेंट्स, डेरिवेटिव होती है टेन इनवर्स एक्स की derivative one upon one plus x square. तो साइन इनवर्स एक्स की डेरिवेटिव, कॉस इनवर्स एक्स की डेरिवेटिव, टेन इनवर्स एक्स की डेरिवेटिव। उसके बाद चौथा number d by d x cot inverse x की derivative minus one one plus x square. पांचवा number d by d x sec inverse x की जो डेरिवेटिव होती है student, sec inverse, sec inverse की derivative one upon mod x root under x square minus one होती है। ओके स्टूडेंट्स, ठीक है, एक मिनट। तो sec in one mod x root under x one, mod x मतलब यहाँ पॉजिटिव भी एक्स भी हो सकता है, नेगेटिव एक्स भी हो सकता है। छठा number d by d x cos inverse x की जो डेरिवेटिव होती है student minus one mod x root under x square minus one. तो ये स्टूडेंट्स जो है Inverse Trigonometric Function का Differentiation होता है। This is the standard form. Okay student, ऐसे हम फर्स्ट lecture Differentiation का फर्स्ट lecture में हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, ऑलरेडी पहले हम डिस्कस कर चुके हैं, फिर से आपको रिकॉल करा दिए। तो ये Inverse Trigonometric Function की d by d x derivative मतलब d by d x, sine inverse x, cos inverse x, tan inverse x, cot inverse x, sec inverse x and cosec inverse x. Okay student, तो रिकॉल हो गया होगा। तो चलिए अब स्टूडेंट हम लोग आप आते हैं प्रॉब्लम्स पर। ओके स्टूडेंट, तो चलिए अब हम लोग स्टार्ट करते हैं प्रॉब्लम्स पर। तो पहले इसको आप नोट डाउन कर लीजिए।
तो स्टूडेंट्स हम लोग अब प्रॉब्लम पर आते हैं। तो NCERT exercise 5.3 में आप लोग को हम क्वेश्चन नंबर 1 टू 7 तक बताए थे स्टूडेंट, एक क्वेश्चन 8 बोले थे, आप लोग सॉल्व कर लीजिएगा, तो I think solve कर लिए होंगे स्टूडेंट्स। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर 9, ठीक है, तो क्वेश्चन जो 9 है स्टूडेंट, यानी 9 से जो सवाल है इस एक्सरसाइज में वो Inverse Trigonometric Function की है। ओके स्टूडेंट, तो अब आते हैं हम लोग प्रॉब्लम्स पर। तो क्वेश्चन नंबर 9, तो क्वेश्चन नंबर जो 9 है स्टूडेंट्स, वो क्वेश्चन क्या है, y equal to sine inverse, sine inverse two x one plus x square. Okay student, तो इसको मैं स्टार्ट करने से पहले एक चीज और आप लोग को आइडियाज होना चाहिए स्टूडेंट, कि अगर कोई फंक्शन f है, ओके स्टूडेंट, और f of x, अब बाहर में f inverse है, तो f inverse जो यहाँ फंक्शन है student, f inverse of f of x, और f किसका फंक्शन है, x है, तो यहाँ पर जो x होगा वो x बाहर आ जाएगा, यानी जो फंक्शन है बाहर में वही उसी का अगर इनवर्स है स्टूडेंट, तो जो इनपुट होता है यानी जो डोमेन होता है वो वही आ जाएगा आपका। इसको हम आइडेंटिटी फंक्शन कहते हैं, मतलब जो इनपुट हम फंक्शन में डाल रहे हैं वही अगर बाहर आ गया, ठीक है, मतलब जो इनपुट डाले अगर उसी को अगर, अ, खुद को ही अगर मैप्ड करता है, मतलब खुद को ही कनेक्ट करता है, तो उसको हम लोग आइडेंटिटी फंक्शन कहते हैं, जो कि आप लोग को फंक्शन चैप्टर में ये सारी चीज़ें आप लोग को पता होगा स्टूडेंट। तो यहाँ पर ऐसे चीज़ें ध्यान में रखिएगा स्टूडेंट कि f और f inverse cancel out, जो आपका इनपुट होगा वो वही आपका बाहर आ जाएगा। जैसे स्टूडेंट साइन इनवर्स f के रूप में साइन इनवर्स है, साइन थीटा, तो इनपुट क्या है यहाँ पर, f theta नहीं लिखे x भी लिख सकते हो, f x अब बाहर में क्या है स्टूडेंट, उसी फंक्शन का इनवर्स है, तो ये एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देगा, यानी क्या हो जाएगा स्टूडेंट x। ऐसे कैंसिल आउट होता नहीं है, मतलब इसको Inverse Trigonometric Function आप लोग का चैप्टर 2, ठीक है, Inverse Trigonometric जो फंक्शन है आपका ऑलरेडी ऐसे पढ़ना भी है आप लोग, यहाँ तो हम इसका डेरिवेटिव आप लोग को सिखा रहे हैं। Inverse Trigonometric Function एक सेपरेट चैप्टर भी आप लोग को पढ़ना है, ठीक है स्टूडेंट। तो आप लोग को हम अभी तो स्टार्ट नहीं किया है Inverse Trigonometric Function, मैं Inverse Trigonometric Function का भी, आ, वीडियो बना के जरूर अपलोड करूंगा स्टूडेंट, तो don't worry, ठीक है। तो Inverse Trigonometric Function में ये सारी प्रॉपर्टी जो है आप वहाँ पर कवर करेंगे। ओके स्टूडेंट, तो चलिए अगर नहीं कवर की कोई बात नहीं है, ऐसे आपको चीज़ें पता होनी चाहिए। तो sine inverse sine x equal to x, cos inverse cos x equal to x, okay, यानी फॉर डिटेल्ड इंफॉर्मेशन, मैं इसका फॉर डिटेल्ड इंफॉर्मेशन के लिए जब मैं chapter Inverse Trigonometric Function पढ़ाऊंगा तो मैं इसके बारे में जरूर एक्सप्लेन करेंगे स्टूडेंट। ओके, जब मैं इस चैप्टर आपको सेपरेट जब video अपलोड, अपलोड करेंगे स्टूडेंट, तो वहां पर मैं इसका पूरा प्रॉपर्टी एक्सप्लेनेशन करेंगे Inverse Trigonometric Function का।
टेन इनवर्स टेन एक्स, तो जो एक्स है वो एक्स आ जाएगा। तो एक चीज़ आप समझ रहे हैं कि जो फंक्शन है उसी का बाहर में इनवर्स है, function and its inverse, function and its inverse. तो जो यहाँ इनपुट होता है स्टूडेंट, जो इनपुट होता है वही इनपुट क्या हो जाता है स्टूडेंट, बाहर हो जाता है, मतलब जो इनपुट है वो इनपुट आ जाएगा। तो यहाँ पर जो है इसी के बेसिस पर हम इस सवाल को सॉल्व करेंगे। Sine inverse two x upon one plus x square student, अगर हम डायरेक्ट डेरिवेटिव करें तो डायरेक्ट डेरिवेटिव भी हम कर सकते हैं, लेकिन चीज़ें बहुत कॉम्प्लेक्स हो जाएगा। तो Inverse Trigonometric Function में हम क्या करते हैं स्टूडेंट, डायरेक्ट डेरिवेटिव नहीं करते हैं, यानी कि ट्रिग्नोमेट्रिक सब्स्टिट्यूशन यूज करते हैं। यहाँ पर ट्रिग्नोमेट्रिक सब्स्टिट्यूशन के हेल्प से हम ये प्रॉब्लम को सॉल्व किया करते हैं। ओके स्टूडेंट, ट्रिग्नोमेट्रिक सब्स्टिट्यूशंस के हेल्प से हम इस तरह का प्रॉब्लम सॉल्व किया करते हैं। तो एक चीज़ आपको ध्यान में रखना है स्टूडेंट कि साइन इनवर्स के साथ जो एक्सप्रेशन है, ये एक्सप्रेशन को एक ट्रिग्नोमेट्रिक सब्स्टिट्यूशन का एक्सप्रेशन है, ट्रिग्नोमेट्रिक सब्स्टिट्यूशन का एक्सप्रेशन है, यानी कि आपको ये एक्सप्रेशन को देख के आपको बताना कि इसमें कौन सा ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन सब्स्टिट्यूट होगा। ओके स्टूडेंट, तो two x one plus x square है, तो आप लोग जो है इस एक्सप्रेशन को देख के एक चीज़ आप लोग को, अ, ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी में आप लोग को लिखाए थे साइन टू थीटा या sine two x equal to two tan x one plus tan square x, one plus tan x square, two tan x one plus tan square x. अगर हम एक्स के जगह टेन एक्स पुट कर दें स्टूडेंट, मतलब एक्स है तो इसलिए यहाँ पर थीटा पुट करेंगे, तो टेन थीटा अगर हम पुट कर दें तो two tan theta one plus tan square theta equal to क्या हो जाएगा स्टूडेंट, साइन टू थीटा हो जाएगा। यानी कि ये एक ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी है, ठीक है। यानी कि हम यहाँ पर जब ट्रिग्नोमेट्रिक सब्स्टिट्यूशन करते हैं तो ये ध्यान में रखा जाता है कि बाहर में साइन इनवर्स है तो यहाँ भी जो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन आना चाहिए वो साइन में आना चाहिए, मतलब साइन इनवर्स है तो साइन का ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन होना चाहिए। ओके स्टूडेंट, साइन का ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन यहाँ होना चाहिए। अगर साइन इनवर्स है तो साइन का ही ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन होना चाहिए, अगर कॉस इनवर्स है तो कॉस का होना चाहिए। ओके, तभी तो साइन इनवर्स साइन एक्स जो इनपुट होगा वो बाहर आ जाएगा, क्योंकि एक दूसरे कैंसिल आउट कर दे रहे x, cos inverse cos x, x, tan inverse tan x, क्या हो जाएगा स्टूडेंट, एक्स। तो इसलिए यहाँ पर हम क्या पुट करेंगे student, x equal to tan theta put करेंगे। तो जब x equal to tan theta put करेंगे तो sine inverse two tan theta one plus tan square theta, तो y equal to sine inverse, और ये एक ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी होती है, two tan theta one plus tan square theta, क्या होता है student, sine, sine two theta होता है, साइन टू थीटा होता है। ओके स्टूडेंट, ऐसे भी One plus x square, one plus x square के रूप में हम क्या पुट करेंगे student, x equal to a tan theta, तो ए के रूप में वन है तो इसलिए एक्स के रूप में क्या पुट होगा स्टूडेंट, टेन थीटा या कॉट थीटा। ऐसे भी आपको, अ, बता दिए कि एक्सप्रेशन के अकॉर्डिंगली हम क्या ट्रिग्नोमेट्रिक सब्स्टिट्यूशन करते हैं वो ऑलरेडी आपको हम बता चुके हैं, लिखा चुके हैं। A square plus x square रहेगा तो एक्स के रूप में ए टेन थीटा पुट होगा या ए कॉट थीटा पुट होगा, लेकिन अगर ए के रूप में अगर वन होगा, वन प्लस एक्स स्क्वायर, तो एक्स के रूप में ए टेन थीटा नहीं, एक्स के रूप में क्या पुट होगा, टेन थीटा, क्योंकि ए का वैल्यू क्या हो गया वन, तो एक्स के रूप क्या पुट होगा, टेन थीटा। तो जब हम एक्स के रूप में यहाँ टेन थीटा पुट करेंगे, यहाँ पुट करेंगे तो यहाँ भी पुट करना होगा, तो one plus tan square theta two tan theta. तो एक्सप्रेशन को देख के क्या ट्रिग्नोमेट्रिक सब्स्टिट्यूशन होता है वो ऑलरेडी आपको हम लिखा दिए हैं। ओके स्टूडेंट, तो देख के आप आसानी से बता सकते हो क्या पुट होगी। तो साइन इनवर्स साइन क्या हो गया स्टूडेंट, साइन इनवर्स साइन, ध्यान दीजिएगा, फंक्शन एंड इट्स इनवर्स, याद रखिएगा function and its inverse cancel out, जो आपका रहेगा इनपुट वो आपका बाहर हो जाएगा। तो यहाँ क्या स्टूडेंट है, इनपुट क्या है, y इक्वल टू इनपुट क्या हो गया two theta, function and its inverse cancel out two theta. अब चीजें आपका क्या हो गया स्टूडेंट, बहुत आसान हो गया। अब हम आसानी से डेरिवेटिव कर सकते हैं। तो डेरिवेटिव हम लोग को क्या करना है, एक्स के रिस्पेक्ट में, मतलब हम लोग को फाइंड क्या करना है, d y by d x, मतलब इस फंक्शन को डेरिवेटिव करना है किसके रिस्पेक्ट में, एक्स के रिस्पेक्ट में। लेकिन यहाँ वाई जो है किसका फंक्शन है, थीटा का फंक्शन है। तो जब वाई थीटा का फंक्शन है तो डिफरेंशिएशन एक्स के रिस्पेक्ट में होएगा नहीं होएगा, क्योंकि यहाँ वाई जो फंक्शन वो थीटा का है, तो इसलिए यहाँ थीटा के रिस्पेक्ट में होगा। लेकिन हमें थीटा के रिस्पेक्ट में नहीं करना है, हमें किसके रिस्पेक्ट में करना है, एक्स के रिस्पेक्ट में करना है। तो इसलिए इस थीटा को आपको वापस एक्स में चेंज करना होगा। तो वो कैसे चेंज करेंगे, तो इस एक्सप्रेशन में जो ट्रिग्नोमेट्रिक सब्स्टिट्यूशन आप किए हो, क्या सब्स्टिट्यूशन किए हो, x equal to tan theta, तो यहीं से आपको थीटा निकालना है, यानी फाइंड आउट करना है। तो यहीं से थीटा आपका क्या आ जाएगा, theta equal to tan inverse x, tan inverse x. तो इसलिए यहाँ पर हम y equal to two theta के जगह क्या रखेंगे, टेन इनवर्स एक्स रखेंगे। अब y किसका फंक्शन हो गया स्टूडेंट, x का हो गया। अब हम लोग डिफरेंशिएट कर देंगे, differentiate with respect to x। तो क्या हो गया student, d by d x किसका, y का, टू कंस्टेंट बाहर रहेगा, d by d x tan inverse x. अब यहाँ पर आ जाइए स्टूडेंट, तो d y by d x equal to two, और d by d x tan inverse x का डेरिवेटिव क्या होता है, वन प्लस एक्स स्क्वायर। तो therefore y by d x two one plus x square.
Any problem student? I think कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, इजीली सॉल्व हो गया। तो ये कंसेप्ट है स्टूडेंट Inverse Trigonometric Function का Differentiation करने का। तो सबसे पहले जो इनवर्स फंक्शन दिया हुआ रहता है स्टूडेंट, उसके साथ जो टर्म अगर कॉम्प्लेक्स है तो उसको सोचना है ट्रिग्नोमेट्रिक सब्स्टिट्यूशन करके फंक्शन को हम क्या कर ले स्टूडेंट, इजी बना लें और उसके बाद हम डेरिवेटिव करें। ऐसे डायरेक्ट हम डेरिवेटिव करें तो चीज़ें साइन इनवर्स का derivative two x one plus x square के रिस्पेक्ट में करेंगे और फिर two x one plus x square का फिर डेरिवेटिव करेंगे एक्स के रिस्पेक्ट में, you by we के टर्म में, मतलब चेन रूल अप्लाई करेंगे तो चेन रूल से भी इसको सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन चीज़ें बहुत कॉम्प्लेक्स हो जाएगा, इसलिए हम लोग ट्रिग्नोमेट्रिक सब्स्टिट्यूशन, अ, का हेल्प लेते हैं। ओके स्टूडेंट, तो ट्रिग्नोमेट्रिक सब्स्टिट्यूशन एक्सप्रेशन को देख के किया जाता है। Expression one plus x square expression है, तो इसलिए एक्स के रूप में यहाँ क्या पुट हुआ स्टूडेंट, टेन थीटा पुट हुआ, तो जिससे ये एक ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी हो गई। और ये ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी क्या होता है स्टूडेंट, साइन टू थीटा होता है। तो फंक्शन एंड इट्स इनवर्स याद रखिएगा, फंक्शन एंड इट्स इनवर्स, जो यहाँ फंक्शन है वही उसी का इनवर्स होना चाहिए। तो ये कैंसिल आउट, बचा क्या ओनली टू थीटा। ये वाला चीज आप दिमाग में रखेंगे स्टूडेंट। ओके स्टूडेंट, मैं इसको करता हूँ, ये चीज़ आप दिमाग में रखें, तो ये चीज़ें आपको हम यहाँ पर बताएँ। तो cancel two theta, theta you know यहाँ से जो पुट किए हैं, याद रखिए जो पुट करेंगे वहीं से हम थीटा निकालेंगे। तो थीटा इक्वल टू क्या, इसको डाले टेन वर्स एक्स, तो थीटा या टेन वर्स एक्स हो गया। अब वाई किसका फंक्शन हो गया, एक्स का हो गया, तो डिफरेंशिएट किसके रिस्पेक्ट में कर देंगे, एक्स के रिस्पेक्ट। बहुत कुछ स्टूडेंट क्या कहते हैं, यहाँ तक लाते हैं उसको यहीं डेरिवेटिव कर लेते हैं। तो ये वाई इक्वल टू थीटा है, थीटा है तो वाई फंक्शन थीटा का हो गया, तो डेरिवेटिव एक्स के रिस्पेक्ट में नहीं होगा, थीटा के रिस्पेक्ट में होगा, इसलिए इस थीटा को फिर चेंज करना होगा एक्स में। तो कहाँ से लाएँगे, जो आप पुट करेंगे वहीं से थीटा आपको मिल जाएगी। तो x equal to tan theta put किया, थीटा इक्वल टू क्या हो गया, टेन वर्स एक्स, तो इससे यहाँ थीटा या टेन वर्स एक्स रख दिए, उसके बाद डेरिवेटिव कर दिए। ओके स्टूडेंट, तो इसको आप वीडियो पॉज करके नोट कर लीजिए, इसके आगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन भी बताते हैं आपको। तो स्टूडेंट अब आता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ten number, y equal to tan inverse three x minus x cube upon one minus three x. तो क्या करना student, three x minus x cube one minus three x square, three x square. तो ये जो एक्सप्रेशन है स्टूडेंट, ये आपका टेन थ्री थीटा एक्सप्रेशन है। टेन थ्री थीटा फॉर्मूला लिखे है ना, three tan theta minus tan cube theta one minus three tan square theta लिखे है ना, three tan theta minus tan cube theta one minus three tan square theta. Okay student, तो यहाँ पर आपको पुट कर देना है x equal to, uh, tan theta. तो क्या हो जाए student, y equal to tan inverse three tan theta minus tan cube theta और one minus three tan square theta. तो y equal to tan inverse क्या हो गया स्टूडेंट, टेन थ्री थीटा। तो ये कैंसिल आउट हो गया, y equal to क्या हो गया स्टूडेंट, इनपुट क्या है थ्री थीटा, तो थ्री थीटा आ गया स्टूडेंट्स।
Y equal to three theta. Okay student, अब यहाँ के बाद y equal to three theta, तो थीटा यहाँ से निकाल लीजिए, क्या हो गया आपका टेन इनवर्स एक्स, तो यहाँ लिख देंगे टेन इनवर्स एक्स। अब इसको आप डिफ्रेंशिएट कर देंगे विथ रिस्पेक्ट टू एक्स, तो d by d x y three direct करते student, d by d x tan inverse x, तो टेन इनवर्स एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है one upon one plus x square, तो लिख दीजिए one upon one plus x square, तो d y by d x equal to three upon one plus x square. तो ये आपका इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन हो गया। तो एक्सप्रेशन, कुछ कुछ एक्सप्रेशन आपको याद भी होना चाहिए कि tan three theta, sine three, sine three theta, three sine x minus four sine cube x, तो कुछ कुछ आपको याद भी होना चाहिए कि नहीं यहाँ टेन इनवर्स है तो ये टेन का ही आइडेंटिटी है, ये अगर टेन इनवर्स है तो ये सोचना है आपको ये टेन का ही आइडेंटिटी है। मैंने कैसे सोचा कि टेन इनवर्स है तो यहाँ टेन का ही आइडेंटिटी होगा, तो ये टेन का जो आइडेंटिटी है क्या है, टेन का आइडेंटिटी बताया ना, टेन थ्री थीटा का आइडेंटिटी क्या three tan theta minus tan cube theta one minus three tan square theta. तो अगर हम एक्स के जगह टेन थीटा पुट कर देंगे तो ये आइडेंटिटी में आ जाएगा। ओके स्टूडेंट, तो इसको आप नोट डाउन कर लीजिए। तो अब student cos inverse one minus x square one plus x square है, तो कॉस इनवर्स इस, इसका मतलब है कि ये जो एक्सप्रेशन है स्टूडेंट ये एक ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी का है, तो वो ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी होना चाहिए जो कॉस में होना चाहिए, तब ना cos inverse cos cancel out हो जाएगा और चीज़ें ईजी हो जाएगी स्टूडेंट। तो वन माइनस एक्स स्क्वायर और one plus x square complete expression पर सोचेंगे हम लोग। ओके, तो यहाँ पर हम एक्स की जगह टेन थीटा पुट कर देते हैं स्टूडेंट, तो one minus tan square theta और one plus tan square theta क्या होता है student, cos two theta. Tan के रूप में one minus tan square theta one plus tan square theta equal to क्या होता है, कॉस टू थीटा। अभी बताएँ आप लोग को हम, तो यहाँ पर आपका पुट हो जाएगा स्टूडेंट कॉस एक्स के रूप में क्या पुट होगा स्टूडेंट, टेन थीटा। तो y equal to cos inverse one minus tan square theta one plus tan square theta, तो y equal to cos inverse, तो इसका आइडेंटिटी क्या होता है कॉस टू थीटा का, तो y equal to cos inverse cos cancel out हो गया, तो क्या होगा स्टूडेंट टू थीटा, तो y equal to theta यहाँ से निकाल लीजिए, थीटा इक्वल टू क्या हो जाएगा आपका टेन इनवर्स एक्स, तो यहाँ टू थीटा का रख दीजिए वैल्यू टेन इनवर्स एक्स। अब यहाँ पर डिफरेंशिएट कर दीजिए विथ रिस्पेक्ट टू एक्स, तो d by d x y का, तो टेन इनवर्स एक्स का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा one by one plus x square, तो therefore d y by d x two upon one plus x square, तो ये आपका आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर 11 का ये सॉल्यूशन हो गई। Question number 12, y equal to sine one minus x square one plus square, तो सेम एक्सप्रेशन है स्टूडेंट, देख रहे हैं सेम एक्सप्रेशन है, लेकिन यहाँ कॉस इनवर्स है यहाँ साइन इनवर्स है। ओके स्टूडेंट, यहाँ कॉस इनवर्स है यहाँ साइन इनवर्स है, तो यहाँ भी हम x की जगह टेन थीटा ही पुट करेंगे, तो y equal to sine inverse one minus tan square theta one plus tan square theta, तो y equal to sine inverse आई, इसका आइडेंटिटी क्या होता है, कॉस टू थीटा होता है। ओके स्टूडेंट, तो अंदर कॉस है बाहर साइन इनवर्स है। आपको जो, जो फंक्शन का इन्वर्स होता है स्टूडेंट अंदर वही फंक्शन होना चाहिए, लेकिन यहाँ कॉस है यहाँ साइन इनवर्स है, तो हम कॉस को क्या कर देंगे, साइन में चेंज कर देंगे। तो y equal to sine inverse, cos को चेंज कर दिए साइन में, तो क्या हो जाएगा, sine 90 minus two theta. Sine 90 minus theta क्या होता है, कॉस थीटा होता है ना, आप लोग पढ़े हैं ना टेंथ में। साइन 90 माइनस थीटा क्या होता है स्टूडेंट, कॉस थीटा होता है ना, क्वाड्रेंट। तो टू थीटा को चेंज कर दिए, 90 माइनस थीटा के रूप में यहाँ क्या है, टू थीटा है, तो टू थीटा लिख दिए। तो sine 90 minus two theta equal to क्या होता है, कॉस टू थीटा। अब आइए साइन साइन बस कैंसिल आउट, तो y equal to क्या है आपका student, pi by two minus two theta. अब यहाँ y equal to pi by two minus theta को चेंज कीजिए एक्स में, तो यहाँ से theta equal to tan inverse x, तो टू टेन इनवर्स एक्स। अब इसको हम डिफरेंशिएट करेंगे विथ रिस्पेक्ट टू एक्स, तो डी बाई डी एक्स किसका स्टूडेंट, वाई का। तो पाई बाई टू एक कंस्टेंट है, और जब कंस्टेंट इंडिपेंडेंट होता है तो उसकी डेरिवेटिव क्या होती है, जीरो। तो पाई बाई टू का डेरिवेटिव क्या हो गया, जीरो माइनस टू, और टेन वर्सेस का डेरिवेटिव क्या हो गया, one upon one plus x square. तो therefore d y by d x minus two one plus x square, तो ये आपका आंसर हो गया। तो ये आपका ट्वेल्व नंबर का सॉल्यूशन है स्टूडेंट, तो आप इसको नोट डाउन कर लीजिए। तो अब आते हैं next question student, thirty number और फोर्टी नंबर। ओके स्टूडेंट, तो यहाँ पे आप क्या पुट करेंगे student, two x one plus square, तो कंप्लीट ये expression student two tan theta one plus tan square theta का है। तो यहाँ भी हम एक्स के जगह क्या पुट करेंगे स्टूडेंट, टेन थीटा। तो y equal to cos inverse two tan theta one plus tan square theta. तो y equal to cos inverse क्या होगा स्टूडेंट, साइन टू थीटा, क्योंकि इस ट्रिग्नोमेट्री आइडेंटिटी क्या होता है स्टूडेंट, साइन टू थीटा होता है। Two tan theta one plus tan square theta equal to क्या होता है, साइन टू थीटा होता है। y equal to cos inverse, यहाँ पर देखिए कॉस है अंदर में साइन है, तो आपको पता होना चाहिए स्टूडेंट कि जो फंक्शन होगा उसी का इनवर्स होना चाहिए। तो यहाँ इनवर्स है कॉस इनवर्स, अंदर है साइन, तो साइन को चेंज कर दीजिए कॉस में, तो क्या हो जाएगा cos pi by two minus two theta. तो cos inverse cos cancel out, y equal to pi by two minus two theta. तो y इक्वल टू यहीं पर ले आइए, y equal to pi by two minus two theta, theta यहाँ से निकाल लीजिए, थीटा इक्वल टू क्या होगा आपका, टेन इनवर्स एक्स, तो टेन इनवर्स एक्स। अब यहाँ पर डिफरेंशिएट करेंगे student with respect to x, तो d y by d x equal to इसका हो गया जीरो और टेन वर्सेस का derivative one plus x square, तो therefore d y by d x minus two upon one plus x square. तो ये आपका आंसर हो गया minus two upon one plus x square. तो ये था क्वेश्चन नंबर थर्टीन का सॉल्यूशन। अब स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, यहाँ पर देखिए स्टूडेंट एक ही expression one minus x square, और वन माइनस एक्स स्क्वायर के एक्सप्रेशन में हम क्या सब्स्टिट्यूशन करते हैं student, one minus x square में क्या ट्रिग्नोमेट्रिक सब्स्टिट्यूशन करते हैं, तो x equal to sine theta या कॉस थीटा लिखा है एक्सप्रेशन। अगर a square minus x square हो तो वहाँ एक्स की जगह ए साइन थीटा या ए कॉस थीटा पुट होता है। तो ए के रूप में अगर वन हो यानी वन माइनस एक्स स्क्वायर होगा तो हम एक्स की जगह साइन थीटा या कॉस थीटा पुट कर सकते हैं। तो आइए स्टूडेंट पुट करते हैं हम लोग एक्स के रूप में साइन थीटा, तो क्या हो जाए स्टूडेंट, तो y equal to sine inverse two sine theta root under one minus sine square theta. तो y equal to sine inverse two sine theta. अब देखिए student one minus sine square theta, तो one minus sine square theta क्या होता है, कॉस स्क्वायर थीटा। अब कॉस स्क्वायर थीटा के रूट में होगा स्टूडेंट तो दो कॉस एक कॉस बाहर आ जाएगा, तो यहाँ पर हम डायरेक्ट लिख देते हैं cos theta. I repeat again, one minus sine square theta क्या होता है, कॉस स्क्वायर थीटा, तो दो को कॉस में कॉस क्या हो जाएगा आपका, बाहर आ जाएगा। रूट में अगर दो कॉस होगा तो कॉस बाहर आ जाएगा, तो इसलिए one minus sine square theta को हम कॉस थीटा लिख सकते हैं। कैसे, one minus sine square theta होगा कॉस स्क्वायर थीटा, दो कॉस में कॉस बाहर आ गया। अब y equal to sine inverse two sine theta into cos theta है, ये एक ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी है, यानी कि साइन टू थीटा। अब साइन और साइन कैंसिल आउट हो गया, y equal to two theta. तो student y equal to two theta, तो थीटा यहाँ से निकाल लीजिए, थीटा इक्वल टू क्या स्टूडेंट, साइन इनवर्स एक्स, तो यहाँ थीटा की जगह साइन इनवर्स एक्स। अब यहाँ पर डिफ्रेंशिएट कर दीजिए विथ रिस्पेक्ट टू एक्स, तो d y by d x two, और साइन इनवर्स एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है, साइन इनवर्स का derivative one upon root under one minus x square, तो d y by d x equal to two upon root under one minus x square. ये आपका डेरिवेटिव हो गया किसका, sine inverse two x root under one minus x square का। तो ये था क्वेश्चन नंबर थर्टीन का सॉल्यूशन, ये था क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का सॉल्यूशन। तो इसको नोट डाउन कर लीजिए स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट्स एक क्वेश्चन लास्ट क्वेश्चन है इस एक्सरसाइज का, question number fifteen, fifteen y equal to sec inverse one upon two x square minus one, ये आपका एक क्वेश्चन है फिफ्टीन नंबर। ओके स्टूडेंट, तो आइए, तो यहाँ पर हम क्या पुट करेंगे, two x square minus one, two x square minus one है। ओके स्टूडेंट, तो हम लोग यहाँ क्या पुट करेंगे, तो टू एक्स स्क्वायर माइनस वन है, तो two x square minus one है, अगर हम यहाँ पर एक्स की जगह कॉस थीटा पुट कर दे तो two cos square theta, two cos square theta minus one equal to क्या होता है, कॉस टू थीटा होता है। Okay, two cos square theta minus one equal to क्या होता है स्टूडेंट, कॉस टू थीटा होता है। ओके, कॉस टू थीटा होता है, ये एक्सप्रेशन के लिए कॉस टू थीटा होता है, मतलब ये आइडेंटिटी के लिए कॉस टू थीटा होता है। तो यहाँ पर हम लोग, अ, एक्स के जगह कॉस थीटा पुट कर देते हैं स्टूडेंट, कॉस थीटा। तो मेरा एक्सप्रेशन क्या आ जाएगा, मतलब क्या आइडेंटिटी आ जाएगा, one minus two एक्स स्क्वायर माइनस वन, तो y equal to sec inverse, one upon two cos को माइनस वन क्या होता है, कॉस टू थीटा होता है, मतलब यहाँ क्या हो जाएगा स्टूडेंट, थीटा पुट है, ठीक, तो cos two theta. Okay student, तो y equal to sec inverse, तो क्या होगा student, sec two theta. Okay, यानी कि कुछ चीज़ें आपको प्रिडिक्शन भी करना है कि एक चीज़ याद रखिए कि यहाँ जो एक्सप्रेशन होना चाहिए कॉस में होना चाहिए। ओके स्टूडेंट, तब ना वन बाय कॉस क्या होगा, सेक। अब बाहर में क्या है, सेक इनवर्स है, हमें ये सोचना था कि सेक में आना चाहिए, तब ना ये कैंसिल आउट होगा। तो यहाँ पर हम क्या सोचे, कॉस का एक्सप्रेशन सोचे। तो कॉस का एक्सप्रेशन आपको पता है स्टूडेंट, कॉस टू थीटा का formula, trigonometric formula two cos square theta minus one, one minus two sine square theta भी कॉस टू थीटा होता है। Okay, one minus tan square theta, one plus tan square theta बराबर भी कॉस टू थीटा होता है। तो कॉस टू थीटा का बहुत सारा ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी होता है। तो two cos square theta minus one का आइडेंटिटी कॉस टू थीटा भी होता है। तो इसलिए आपको पता होना चाहिए कि यहाँ पर जो है x के जगह हम cos theta put करते हैं तो two cos square theta minus one और इसके जगह क्या हो गया स्टूडेंट, cos two theta और वन बाय कॉस क्या हो गया सेक, तो sec inverse sec cancel out हो गया, y equal to क्या हो गया टू थीटा, तो y equal to to, अब थीटा है तो थीटा यहाँ से निकाल लीजिए तो क्या हो जाए आपका theta equal to cos inverse x, तो यहाँ लिख देंगे cos inverse x। अब यहाँ पर डिफ्रेंशिएट कर दीजिए विथ रिस्पेक्ट टू x, तो क्या होगा student, d y by d x equal to two cos inverse x का derivative one minus one by root under one minus x square, तो minus two by root under one minus x square, तो ये आपका आंसर हो गया। ओके स्टूडेंट, तो कॉस इनवर्स एक्स का derivative minus one by root under one minus x square, तो ये आपका कंप्लीट चैप्टर हो गया स्टूडेंट। तो इसको आप नोट डाउन कर लीजिए। तो स्टूडेंट ये exercise आपका कंप्लीट हो गया। exercise 5.3 का मैंने सारा क्वेश्चन आप लोग को बता दिया। इसके पिछले video में आप लोग को हम इम्प्लिसिट फंक्शन का डेरिवेटिव बता दिए थे क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर 8 तक, और फिर क्वेश्चन नंबर 9 से आज हम लोग क्वेश्चन नंबर 15 तक डिस्कस किए। उसके बाद स्टूडेंट कुछ हम क्वेश्चन इसी टॉपिक से रिलेटेड हम आपको दिए हैं, Inverse Trigonometric Function. Okay student, तो Inverse Trigonometric Function से कुछ रिलेटेड क्वेश्चंस आपको हम दिए हैं 1 से लेकर 6 तक। तो पहला क्वेश्चन क्या है, sine inverse three x minus four x cube. तो ये फंक्शन है, फंक्शन मतलब y, आपको y equal to क्या दिए हैं, sine inverse three x minus four x cube. तो ये आपका y function, cos inverse one minus two x, y equal to cos cos inverse one minus two x square, y equal to sine inverse two x root under one minus square. मतलब ये आपका 6 क्वेश्चन है स्टूडेंट, इसको आपको डेरिवेटिव करना है और आपको बताना है हमको कमेंट सेक्शन में, ठीक है। तो जरूर आपसे बन जाएगा स्टूडेंट, अगर कोई डाउट होगा तो मैं आपसे फीडबैक ज़रूर लूँगा और नेक्स्ट आप लोग को मैं फिर से इसको डिस्कस कर देंगे एक्सप्लेनेशन के साथ। और मैं इसका एक और आप लोग को हम Inverse Trigonometric Functions का एक और वीडियो आप लोग को हम अपलोड करेंगे, ठीक है, जो एडिशनल क्वेश्चंस होंगे, not NCERT, कुछ एडिशनल टाइप के क्वेश्चंस होंगे, मैं उसका एक सेपरेट वीडियो आप लोग को हम अपलोड करेंगे। ओके स्टूडेंट, तो आप लोग जो है इसको आप लोग कोशिश कीजिएगा और हमको ज़रूर बताइए कमेंट सेक्शन में कमेंट करके, ठीक है स्टूडेंट। तो इसको आप लोग सॉल्व कीजिएगा, इसका आंसर हमको ज़रूर बताइएगा क्या आएगा इसका आंसर। तो क्वेश्चन 1 से लेकर 6 तक ये क्वेश्चन आपको हम, आ, खुद के प्रैक्टिस के लिए आप लोग को दिए, सेल्फ प्रैक्टिस के लिए दिए आप लोग को, ठीक है, सेल्फ प्रैक्टिस के लिए है आपका, ठीक है। तो एक्सप्रेशन देख के समझना है कि क्या पुट करना है, तो ये three x minus four x cube देख के ही लगा एक्स इक्वल टू क्या पुट करना है student, sine theta, three sine theta minus four sine cube theta क्या होता है, साइन थ्री थीटा। तो एक्स की जगह साइन थीटा पुट होगा स्टूडेंट, यहाँ एक्स की जगह क्या पुट होगा, तो एक्सप्रेशन देखिए one minus two x square है, यानी one minus two x, one minus two sine square x, यहाँ भी एक्स के साइन थीटा पुट होगा। तो मैं यहाँ पर मैं नहीं रिपीट करना चाहूँगा स्टूडेंट, आप लोग जो हम समझाएं आप लोग को हमको देखना है कि आप लोग इस चीज़ को समझे या नहीं समझे, तो आप लोग इसको खुद से ट्राई कीजिएगा, यानी कि सेल्फ प्रैक्टिस के लिए मैं कुछ क्वेश्चंस आप लोग को यहाँ दिया, ठीक है स्टूडेंट। तो चलिए इसको यहीं पर रखते हैं स्टूडेंट, नेक्स्ट वीडियो में आप लोग को हम Inverse Trigonometric Functions के कुछ एडिशनल टाइप का क्वेश्चंस हम जरूर बताएंगे आप लोग को, ठीक है स्टूडेंट्स।